अगर मैंने ऐश्वर्या को मारा होता तो वो जिंदा नहीं बच सकती थी। सलमान खान ने ऐश्वर्या राय के आरोपों पर ऐसा पलटवार किया कि दुनिया देखती रह गई। ऐश्वर्या और अभिषेक बच्चन के रिश्ते में आई दरार की खबरों ने लोगों को हिलाकर रख दिया है। इन खबरों की सच्चाई तो किसी को नहीं पता, लेकिन कई बार से ऐश्वर्या और अभिषेक हर इवेंट में अलग अलग जा रहे हैं। जहां ऐश्वर्या होती हैं वहां अभिषेक नहीं होते और जहां अभिषेक होते हैं वहां ऐश्वर्या नहीं जाती। संडे को मनीष मल्होत्रा के घर हुई पार्टी में पहली बार ऐसा हुआ जब सलमान और ऐश्वर्या का अकेले आमना सामना हुआ, वरना ऐसा कभी नहीं हुआ कि जब सलमान हो और उनके सामने ऐश्वर्या अकेली पड़ जाएं। हर बार उनके साथ अभिषेक जरूर होते थे। ऐश्वर्या और सलमान के बीच इस पार्टी में बातचीत हुई या नहीं, ये तो पार्टी में पहुंचे लोग ही जानते होंगे, लेकिन ऐश्वर्या अभिषेक के इस बिगड़ते रिश्ते के बीच बात सलमान और ऐश्वर्या के उस रिश्ते तक पहुंच गई है जो एक बुरे मोड़ पर आकर खत्म हो गया। कहते हैं कि जैसा इश्क सलमान खान और ऐश्वर्या ने एक दूसरे से किया, वैसा Bollywood में कोई हीरो हीरोइन नहीं कर सके। लेकिन साल 2002 में ऐश्वर्या ने खुलासा किया कि सलमान उन्हें मारते पीटते थे। ऐश्वर्या ने कहा कि उन्हें सलमान के शराबी बर्ताव, बेवफाई और अपमान का सामना करना पड़ा। ऐश्वर्या ने एक इंटरव्यू में कहा, मैं काम पर ऐसे जाती थी जैसे कुछ हुआ ही ना हो। जब मैंने सलमान का फोन उठाने से इनकार कर दिया तो सलमान ने मुझे पीटा और खुद को चोटें पहुंचाई। इसलिए किसी भी स्वाभिमानी औरत की तरह मैंने उससे अपना रिश्ता खत्म कर लिया। सलमान पर ऐश्वर्या ने मारपीट के साथ गाली गलौज करने का भी आरोप लगाया था, लेकिन ऐश्वर्या के इन आरोपों के बाद सलमान ने इस रिश्ते को आग लगा दी। ऐश्वर्या के आरोपों पर सलमान ने एनडीटीवी को दिए एक इंटरव्यू में भड़कते हुए कहा, अब उसने ऐसा कह दिया है कि मैंने हाथ उठाया तो फिर क्या ही कह सकता हूँ। एक पत्रकार ने बहुत टाइम पहले मुझसे इस बारे में पूछा था तो मैंने जोर से टेबल पर हाथ मारा था और वो घबरा गए कि कहीं टेबल तो नहीं टूट गया। मैंने कहा कि अगर मैं किसी को मारूंगा तो यकीनन फाइट होगी, मैं गुस्सा भी होऊंगा, जोर से मारना तो भूल जाओ, मैं उसकी अच्छे से मरम्मत कर दूंगा। मुझे नहीं लगता कि मैं मारता तो वो बच सकती थी, तो ये बिल्कुल भी सच नहीं है। मुझे नहीं पता कि किस वजह से उसने ऐसा कहा। रिपोर्ट्स के मुताबिक नवंबर 2001 में सलमान आधी रात को ऐश्वर्या के अपार्टमेंट के बाहर पहुंचे और दरवाजा जोर-जोर से पीटने लगे। सलमान घर के अंदर जाने की जिद कर रहे थे, लेकिन ऐश्वर्या गेट नहीं खोल रही थी। ऐसा भी कहा जाता है कि तब सलमान ने ऐश्वर्या को खुदकुशी करने की धमकी दे डाली। सुबह के तीन बजे तक ये सारा ड्रामा चलता रहा। बताया जाता है कि सलमान ऐश्वर्या से शादी करना चाहते थे और इसी को लेकर वो वादा चाह रहे थे, लेकिन ऐश्वर्या तब इतनी जल्दी शादी नहीं करना चाहती थी। बात तब और बिगड़ गई जब सलमान ऐश्वर्या को बताए बिना एक्स गर्लफ्रेंड सोमी अली के साथ अमेरिका चले गए। इसके बाद सलमान और ऐश्वर्या का रिश्ता टूट गया। आज जब अभिषेक और ऐश्वर्या के रिश्ते में खटपट की खबरें हैं तो ये बयान फिर से सामने आ गए हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, Bollywood pe charcha.